प्राचीन मिथिला में राजा जनक अपनी बेटी Sita की शादी राजकुमार राम से करना चाहते थे। इसलिए उन्होंने एक प्रतिभाशाली कलाकार को नियुक्त किया, जिससे 2500 साल पहले मधुबनी कला की शुरुआत हुई। गांव की दीवारों से लेकर कागज और कपड़े तक यह जीवंत कला रूप विकसित हुआ, जिसमें प्रत्येक स्ट्रोक देवताओं, प्रेम और भक्ति की कहानियां कहता है। आज मधुबनी कला वैश्विक स्तर पर फल फूल रही है, जिसके केंद्र में मधुबनी जिला है।